दोस्तों, अगर आज आप पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मिल सके लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? ये आप देख सकते हैं, ये मैंने अमेज़ॉन से iphone 11 मंगाया है, जो अभी अमेज़ॉन का ऑफर चल रहा है। और उस ऑफर में मैंने एक बहुत ही अमेजिंग प्राइस में इसे मंगाया है, मतलब डिस्काउंट के बाद भी डिस्काउंट। तो ये आखिर मुझे कितने का पड़ा और इसके अंदर सच में आईफोन है कि साबुन की टिकिया तो नहीं डाल के दे दी है। तो जल्दी चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कि आईफोन आया है कि साबुन की टिकिया आई है। क्योंकि कई लोग बोलते हैं ना कि ये जो पैक ये लोग देते हैं ना, इसके अंदर कुछ घपला रहता है। तो ये घपला मुझे अभी पता नहीं है, मैं आपके सामने इसे खोलूंगा और देखते हैं कि फोन है कि साबुन की टिकिया। चलिए चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसके अनबॉक्सिंग या अनपैकिंग। तो पहले तो अनपैक कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने खोल लिया, ये ये इसका बिल है। तो बिल इसी में चिपका हुआ था, तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसका प्राइसिंग 47,999, मतलब ये 48,000 का है। अब मैं आपको बताऊंगा मुझे कितने का पड़ा है, क्योंकि बिल तो वो एक्चुअल बनाते हैं। और ये देखिए आईफोन पैकिंग तो एकदम सही दिख रही है, कहीं से खुली हुई नहीं दिख रही है, एकदम पैक है प्रॉपरली जैसा होना चाहिए। तो अभी तक तो फुल मार्क्स। ये सिक्सटी फोर जी बी का वेरिएंट मैंने मंगाया है। और यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखा देता हूँ। सिक्सटी एट थ्री हंड्रेड का इसका एक्चुअल प्राइस है दोस्तों। और ये जो है ये country of origin India, made in India ही चाहिए भैया। कंट्री ऑफ ओरिजिन अगर ये इंडिया नहीं होता तो मैं इसको ऐसे का ऐसे ही वापस कर देता, क्योंकि मैंने सोच लिया कि अब मेड इन इंडिया ही आना चाहिए जितना हो सके। कोशिश तो पूरी यही है, धोखे से आ जाए तो बात और है। और ये अगस्त 2020 का ही मैन्युफैक्चरिंग है, तो मतलब एकदम नई यूनिट है ये, पुराना माल नहीं है ये। और यहाँ आप देख सकते हैं आईफोन पूरी तरह पैक है। तो जल्दी चलिए आप इसे खोल लेते हैं, इसे खोल लेते हैं आपके सामने। और ये यहाँ से, ये पहली बार है जब मैं आईफोन अपने लिए ख़रीदा हूँ, ठीक है। तो ये इसको जस्ट ऊपर ऐसे पील ऑफ करना है। ये देखिए, ये आईफोन की पैकिंग इतनी स्पेशल हो सकती है भाई। तो ये पूरा पील ऑफ हो चुका है। एक छोटा सा टेप था जो उन्होंने ऑलरेडी बताया हुआ था, ये देखिए अलग ही क्लास है। और इसमें टेप वगैरह कहीं नहीं होता है। इस, इस फ़ोन की खास बात यह है कि टेप वगैरह नहीं है, उसे एक पॉलीथीन से पैक था। अब ये आपके सामने मैं ये खोल रहा हूँ, ये देखिए एकदम वन टू और ये थ्री।
तो भैया फ़ोन है इसके अंदर। मैं भी आप लोगों की तरह ही इसको एक सरप्राइज़ की नज़र से देख रहा था कि फ़ोन है कि नहीं, तो फ़ोन एकदम चमचमाता प्यारा दुलारा हमारा फ़ोन इसके अंदर है। तो ये रहा आईफोन और इस फ़ोन को हम रख देते हैं थोड़ी देर के लिए साइड, और इसमें क्या है कैसा है तो बाद में बात करेंगे। सबसे पहले देखते हैं इसके अंदर है क्या क्या बॉक्स के अंदर। तो दोस्तों बॉक्स में अगर आपने एप्पल आईफोन लेंगे तो आपको पता है कि ये कुछ गाइड्स आती हैं जो हमेशा ही आती हैं। ये सिम इजेक्टर पिन है और ये हमारा एप्पल के स्टिकर्स। मैं ये बताता हूँ आपको, जब मैंने पहली बार आईफोन 6 लिया था अपनी वाइफ के लिए तो भी ये स्टिकर आए थे, मतलब ये आते ही आते हैं। तो अभी सेवन जितने भी मैंने फ़ोन लिया है आईफोन, मैं आईफोन लवर नहीं हूँ बट पहली बार मैंने अपने लिए आईफोन लिया है और मेरी वाइफ ऑलरेडी आईफोन यूज़र हैं तो उनको अच्छा लगता है। मैंने सोचा हम भी क्यों ना ट्राई करें भाई। तो ये आईफोन के पूरे डॉक्यूमेंट्स हैं, स्टिकर्स हैं। स्टिकर तो आप कोई यूज़ करता नहीं, एक ज़माना था, क्रेज़ था। ये है इसका एडॉप्टर, जिसको आप चार्जर भी बोलते हैं कई लोग, कई लोग एडॉप्टर बोलते हैं। और एडॉप्टर ऑब्वियसली आजकल थोड़ा फास्ट चार्जिंग एडॉप्टर ही आते हैं। ये है एयरपॉड्स केबल, स्टैंडर्ड है जो हर आईफोन में आती है। और आपको पता होगा कि इसका जो साउंड है इस एयरपॉड्स के साथ काफ़ी अच्छा आता है। और यह है केबल, यह है केबल जो अभी नया आईफोन 12 आया है, ये iphone11 है, जो आईफोन 12 है उसमें आपको सिर्फ ये दो चीज़ें मिलने वाली हैं, ये दो चीज़ें मिलने वाली है। ये दो चीज़ें नहीं मिलेंगी आपको, अलग से बाज़ार से ख़रीदना पड़ेगा और उसको ऑब्वियसली पैसे देने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये था आ, पूरा अनबॉक्सिंग। अब मैं इसको थोड़ा चालू करके देखता हूँ, थोड़ा नहीं पूरा चालू करके देखता हूँ। तो जल्दी से चलिए इसे ऑन करते हैं। तो दोस्तों ये हो रहा है ऑन, एप्पल का लोगो, और ये रहा hello. Swipe up to open, English language, select your country और रीजन, तो ऑब्वियसली इंडिया, मेरा देश मेरा भारत महान। So India. So this is country selection, quick start, continue, password, password मैंने इसके अंदर डाल दिया है और ये हो गया पासवर्ड सेलेक्ट।
फ़ोन बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं। ये डुअल सिम फ़ोन है, मैं आपको बता दूं, एक फिजिकल सिम है और एक ई सिम है। बहुत ही प्यारा है और ये पीछे ग्लास पैनल है जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्लास पैनल है, ठीक है। हालांकि आईफोन डेलीकेट ही होते हैं तो इज्जत से यूज़ करने में ही समझदारी है। और यहाँ स्पीकर्स ग्रिल हैं। इसके अनबॉक्सिंग आपने कईयों के देखी होगी, तो मेरे मैं मेरा ये ऑब्वियसली फर्स्ट है तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये Face ID चालू कर लेते भाई। How to setup a Face ID, get started. आपके सामने ही सेटअप कर रहे हैं। पूरा चेहरा घुमाने को बोल रहा है तो चलो चेहरा घुमा लेते हैं। स्कैन कंप्लीट, वाह। ऊपर नीचे भी सर करके दिखा दो। सेकंड Face ID भी कंप्लीटेड। सो ये सेट हो चुका है। पासवर्ड मैं डाल देता हूँ। पासवर्ड मैंने डाल दिया है और ये हो चुका है सेलेक्ट। अब मुझे इसमें अपना आई क्लाउड का बैकअप चाहिए तो वो भी ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों ये है मेरा पुराना आईफोन सेवन प्लस। सो ये मेरा आईफोन सेवन प्लस है और इसका एप्पल आईडी मुझे यूज़ करना पड़ेगा, तो वो मैं यूज़ कर देता हूँ इसमें। तो दोस्तों एक फ़ोन से जब हम एक आईफोन से दूसरे आईफोन में आई क्लाउड वगैरह डालते हैं तो उस समय कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि अगर आपके पास दोनों फ़ोन अवेलेबल है तो, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो उससे क्या होगा, दोनों फ़ोन अगर आपके पास अवेलेबल हैं जिस पे ऑलरेडी आपका अभी एप्पल आईडी चल रहा है तो आप आसानी से इसको कनेक्ट कर पाएंगे, अदरवाइज़ आपको दिक्कत होगी। दोस्तों आई क्लाउड सेटअप एक टू स्टेप प्रोसेस है। तो सबसे पहले आपको अपना एप्पल आईडी डालना पड़ेगा और आपका पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो आपके ईमेल पर आपको एक ओटीपी आएगा। जब आप वो ओटीपी डाल देंगे उसके बाद जिस फ़ोन पर आपका अभी एप्पल आईडी चल रहा है उस नंबर पर अपने आप ही एप्पल देखिए सिंक कर लेगा और उस नंबर पर आपको एक और ओटीपी आएगा। तो ये टू स्टेप वेरिफिकेशन है, ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर आप ये फेल कर जाएंगे तो आप अपना एप्पल आईडी को नए फ़ोन में स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है। सो आप देख सकते हो ये आईफोन सेवन का बैकअप मांग रहा है, तो ये होगा बैकअप, कंटिन्यू कंटिन्यू। दोस्तों आप सीरी को अपडेट कीजिए, बाकी जितने भी आ रहे हैं अपडेट कीजिए। फ़ोन अपडेट करने के बाद ये फ़ोन हो गया चालू। धन्यवाद आप सभी।